Federal Bank के E D Ashutosh Khajuria हमारे साथ अब जुड़ गए हैं RBI की पॉलिसी पर बातचीत करने के लिए। आशुतोष सर, बहुत शुक्रिया आपका समय देने के लिए। ET Now Swadesh पर बहुत स्वागत है। हमने देखा कि जैसे कि एक्सपेक्टेड लाइंस पर था, रेपो रेट में आधे परसेंट की हाइक है और आ, जो खास बात रही कि इन्फ्लेशन का जो प्रोजेक्शन है उसको छह दशमलव सात परसेंट पर रिटेन किया गया है। आप पॉलिसी को कैसे देख रहे हैं और आपको क्या लगता है कि जिस तरह से अभी ग्लोबल सिनेरियो पैन आउट हो रहा है, जो रेट हाइक का मोमेंटम है वो आगे बरकरार रहेगा क्या अभी?
नहीं, देखिए, I think जहां तक सवाल है और आगे momentum you know rate hike का, वो तो मुझे नहीं नजर आता, because uh, मुझे लगता है कि uh, अभी पांच नब्बे पे ऑलरेडी आ चुका है पॉलिसी रेट, छह चालीस छह पचास से ऊपर नहीं जाना चाहिए ऐसा अनुमान है। बट ये सब उस बात पे निर्भर करेगा, जैसा उन्होंने स्वयं भी कहा कि इस समय फॉरवर्ड गाइडेंस देने का उचित समय नहीं है, इतनी वॉलेटिलिटी है और बाकी जो जिसको उन्होंने स्टॉर्म की तरह वर्ड यूज किया कि भाई एक तूफान जो है वो जितने सेंट्रल बैंक्स हैं बड़ी इकोनॉमीज के, उनका जिस तरह का रुख है, जिस तरह से दरों में वृद्धि, ब्याज दरों में वृद्धि के वृद्धि का पचहत्तर पचहत्तर बेसिस पॉइंट्स की तीन लगातार वृद्धियां जो हैं वो विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में ऑलरेडी हो चुका है। तो इन सबको देखते हुए ये तीसरे तरह का स्टॉर्म है जो आया है, जहां पर आपको एकदम टाइटनिंग और you know ब्याज दरों में वृद्धि का एक क्रम नजर आ रहा है, चाहे वो यूरोजोन हो या यूनाइटेड किंगडम हो, यू एस ए हो, हर जगह। I mean Japan और चीन इसके अपवाद हैं, बाकी सब जगह अगर आप बड़ी अर्थव्यवस्थाओं को देखें तो हर जगह जो है ब्याज दर में वृद्धि की वृद्धि का क्रम बना हुआ है। और उस क्रम में शायद ये कोई ऐसा कहना कि टर्मिनल रेट क्या होगा ये इस समय उचित नहीं होगा और आंकड़ों पर निर्भर रहेगा। आ, आगे आने वाले जो आंकड़े हैं, चाहे वो विकास दर की वृद्धि के हों या वो मुद्रास्फीति के हों, उन पर काफी कुछ निर्भर रहेगा। और आपने जैसा कहा, फरमाया कि उन्होंने मुद्रास्फीति की जो वार्षिक दर है उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया है और उसको छह दशमलव सात प्रतिशत पे ही रखा है और तीसरी तिमाही के बाद से अपने बैंड में आने का भी अनुमान जताया है। तो अब छह के नीचे जो बैंड है दो से छह प्रतिशत का, उसके अंदर आने की संभावना चौथी तिमाही में जो उन्होंने पिछली बार बताई थी, दर्शाई थी, उसको उन्होंने बरकरार रखा है। तो अब उसको देखते हुए ऐसा लगता नहीं कि उसमें बहुत ज्यादा you know interest rate increase की या हाइक की बहुत ज्यादा संभावना इसके बाद रह जाती है। तो अगर पांच नब्बे पर है तो फिर मैं पुनश्च यही कहना चाहूंगा कि हो सकता है सवा छह या साढ़े छह वहां पे जाके रुकना चाहिए, क्योंकि भारत जैसे देश में खासतौर से जहां पर हमें नई एम्प्लॉयमेंट जनरेट करनी है और जो एकमात्र एक ओएसिस की तरह पूरे मरुस्थल में एक जो हरा भरा क्षेत्र नजर आ रहा है विकास की हिसाब से, तो उसको पुष्ट करने की आवश्यकता रहेगी। और इसके लिए आवश्यक होगा कि हम ब्याज की दरों में उतनी ही वृद्धि रखें जो समीचीन हो, जो मुद्रास्फीति को नियंत्रण में रखने के लिए आवश्यक हो।
ओके, तो आगे चल के भारत में एग्रेसिव रेट हाइक की संभावना कम है। पर आशुतोष जी नमस्कार, मैं सृष्टि बात कर रही हूँ। आज बैंकिंग सेक्टर को लेकर बहुत ही मजबूत कमेंट्री RBI गवर्नर की तरफ से आई है, जहाँ पे वो कह रहे हैं कि बैंक में क्रेडिट ग्रोथ में जो तेजी आई है और साथ ही निवेश की स्थिति में भी सुधार देखने को मिला है। आपसे ये समझना चाहेंगे कि ऑन ग्राउंड सिचुएशन किस तरीके से देखने को मिल रही है और साथ ही ये जो क्रेडिट ग्रोथ में वृद्धि हम देख रहे हैं, आगे चल के कॉर्पोरेट लेंडिंग या फिर रिटेल लेंडिंग, किसमें आप ज़्यादा मजबूती की उम्मीद कर रहे हैं?
तो आपके पहले भाग, आपके प्रश्न के पहले भाग का उत्तर मैं देना चाहूंगा, जहां आपने कहा कि ऐसा अनुमान है कि, और जैसा कि गवर्नर साहब ने भी कहा कि बैंकिंग क्षेत्र में लोन की जो वृद्धि, क्रेडिट ग्रोथ जो है वो काफी अच्छी नजर आ रही है। इसमें proof of the pudding is in eating सामने नजर आ रहा है। गत वर्ष इसी समय हम इकाई के आंकड़ों में थे, क्रेडिट ग्रोथ की बात जब हम करते थे छह परसेंट, सात परसेंट, आठ परसेंट, ये ये हमारी पिछले दो ढाई वर्षों से यही चल रहा था। और अब ऑलरेडी आप देख चुके हैं पंद्रह प्रतिशत पार हो गया है वाई ओ वाई जो क्रेडिट ग्रोथ है। और मुझे लगता है कि जिस तरह से ये रफ्तार पकड़े हुए है, आने वाले दिनों में, आने वाले तीन महीनों में अगर ये अट्ठारह प्रतिशत को भी पार कर जाए तो कोई आश्चर्य नहीं होगा, क्योंकि बेस एक तो फेवरेबल है। पहले जो दो तीन वर्षों में जो बिल्कुल ग्रोथ नहीं हुई है, मतलब खास ग्रोथ नहीं हुई है क्रेडिट में, वो अब उस बेस के ऊपर नए आंकड़े आ रहे हैं, तो जो भी वृद्धि होगी वो ज्यादा रोजी नजर आएगी, ज्यादा अच्छी दिखाई देगी, ज्यादा मजबूत दिखाई देगी। तो मुझे लगता है कि बैंकिंग सेक्टर की ग्रोथ जो है अगर अट्ठारह नहीं तो कम से कम सोलह से ऊपर तो निश्चित रूप से नजर आती है। अगर हम वर्षांत तक जाएं, मार्च तक जाएं, तो मुझे लगता है क्योंकि चौथी तिमाही में भी ग्रोथ अच्छी थी तो वहां तो बेस आपको तगड़ा मिलेगा और उस तगड़े बेस के ऊपर ग्रो करना थोड़ा सा दिक्कत होगा, बट तीसरी तिमाही तक तो मुझे लगता है काफी अच्छी दर की विकास दर जो है इसमें लोन में ये नजर आएगी। और उसका कारण बहुत से कारण हैं, कई कारण तो ये है कि गत वर्ष तक हम कोविड की दूसरी लहर के प्रभाव में थे, कम से कम दूसरी तिमाही तक तो थे, और दूसरी तिमाही के बाद से जो है वो रफ्तार पकड़नी शुरू हुई थी, तो ये भी एक कारण है। दूसरा ये है कि जो उप, उपभोग है, जैसे आप कंजम्पशन कहते हैं अर्थव्यवस्था में, वो काफी अच्छी दर को बरकरार रखे हुए है और लोग जो है शायद घरों में रहने के कारण या वर्क फ्रॉम होम और इन सब से निकलकर वापस पूर्ववत अपने कार्यालयों में आ रहे हैं, काम कर रहे हैं, और उसके हिसाब से चाहे वो सर्विसेज सेक्टर है, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग है, दोनों में आपको उसका प्रभाव नजर आ रहा है। तो ट्रांसपोर्ट सेक्टर हो या आपके ट्रैवल हो या हॉस्पिटैलिटी है, ये जितने भी सेक्टर्स हैं, होटल, ट्रैवल जो भी हैं, इन यातायात वगैरह के, सब में आपको विकास की दर जो है काफी अच्छी तगड़ी नजर आ रही है।
खजूरिया साहब, एक आखिरी सवाल, एक तरफ देखिए कंजम्पशन की ग्रोथ है, आ, दूसरी तरफ देख रहे हैं कि बैंकों के लिए क्रेडिट ग्रोथ भी निकल के आ रही है। ऐसे में RBI का लगातार जो रेट हाइक है, इस रेट हाइक के बाद हम क्या मान के चलें कि आपका बैंक या फिर इंडस्ट्री के बाकी बैंक जो हैं इसको पास ऑन करेंगे कंज्यूमर्स पर, या फिर अभी क्रेडिट ग्रोथ जो एंजॉय कर रहे हैं उसको और ज्यादा एंजॉय करने की कोशिश करेंगे?
देखिए, एक चीज मैं यहाँ जरूर बताना चाहूंगा, एक एफिशिएंट मार्केट थ्योरी के हिसाब से जब कोई घटना घटती है उसका प्रभाव जरूरी नहीं कि उसके बाद ही आए, कई बार उसके अनुमान से, उसकी अपेक्षा से ही उसका प्रभाव आ, चु, आ चुका होता है। तो सिस्टम जो है वो छह सवा छह के टर्मिनल रेट को एक तरह से डिस्काउंट कर चुका है और वो सब आपके दस वर्ष की आपकी जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की जो ब्याज दर है और या आपकी यील्ड कर्व जो पूरी की पूरी बनी है उस पर परिलक्षित हो रहा है। आज पचास बेसिस पॉइंट की वृद्धि होती है और पचास बेसिस पॉइंट की रेपो दर में वृद्धि होने के बावजूद जो दस साल का बेंचमार्क है वो दो बेसिस पॉइंट नीचे आता है, मतलब उसमें यील्ड कम होती है। क्योंकि एक जो थोड़ा बहुत संशय था कि क्या ये भी पचास की जगह पचहत्तर करेंगे क्या जो यू एस ने किया है, तो वो पूरी तरह से रूल आउट हुआ। हालांकि उसकी संभावना नगण्य थी, इसलिए उसका प्रभाव भी उतना कम है, दो बेसिस पॉइंट का ही फर्क है। लेकिन मेरा ये कहना है कि आज पचास बेसिस पॉइंट की वृद्धि होने पर मार्केट पचास से ऊपर नहीं जाता। तो इस तरह अगर सवा छह साढ़े छह तक अगर आपका आपकी रेपो दर में पहुंचती भी है तो मुझे नहीं लगता आगे आने वाले दिनों में उसी रफ्तार से आप ब्याज की दर को ऊपर जाते देखेंगे, क्योंकि उसको पहले से ही डिस्काउंट किया जा चुका है और वो आ, सभी यील्ड कर्व्स में, चाहे वो कॉर्पोरेट यील्ड कर्व हो, चाहे वो सॉवरेन यील्ड कर्व हो, चाहे वो कंज्यूमर लोन्स जो हैं उनके उनकी जो प्राइसिंग हो, उन सब में करीब करीब बिल्डअप हो चुका है। तो अब अगर उससे हटकर कुछ आंकड़े आते हैं जो अनुमान में जिसको मार्केट ने डिस्काउंट किया हुआ है, तो जरूर उसका प्रभाव पड़ेगा। तो मुझे नहीं लगता कि हम दस वर्ष का जो की जो बेंचमार्क गवर्नमेंट सिक्योरिटी रेट है उसको कोई बहुत ज्यादा आठ के हैंडल पे जाता देखें। ज्यादा से ज्यादा साढ़े सात, सात पचहत्तर के बीच में वो पीक कर सकती है और ऑलरेडी वो सात इकसठ से नीचे की ओर गई थी और सात दस के आसपास आ गई थी। अब दोबारा वहां से उसने थोड़ा सा आ, मतलब उठाव देखा है और अभी सात पैंतीस सात चालीस के दरमियान जो है वो कोट हो रहा है। मुझे लगता है कि ये बहुत ज्यादा यहाँ यहाँ से आगे आ, कम से कम मीडियम और लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट के ऊपर बहुत ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। शॉर्ट टर्म जरूर बढ़ेंगे, क्योंकि जैसे जैसे आप रेपो दर में वृद्धि देखेंगे वैसे वैसे उसका इमीडिएट प्रभाव जो पड़ेगा वो एक वर्ष तक के ब्याज दरों पर इमीडिएटली पड़ेगा, तो ये जरूर है।
ठीक ठीक है खजूरिया साहब, बहुत आनंद है आपसे बातचीत करके, खासतौर से आपकी हिंदी सुन के बड़ा मजा होगा दर्शकों।